हर जगह बाज़ार, अन्य बाज़ार। यह आवश्यक नहीं है कि हम सामान खरीदने के लिए हमेशा बाज़ार में जाएँ। तरह तरह के सामान के लिए फ़ोन या इंटरनेट पर भी ऑर्डर दिए जाते हैं और सामान आपके घर तक पहुँचा दिया जाता है। लोग ऑनलाइन खरीदारी करने के लिए अपने क्रेडिट कार्ड का उपयोग करते हैं। क्लीनिंग और नर्सिंग होम में कुछ कंपनियों के प्रतिनिधि डॉक्टरों की प्रतीक्षा करते हैं। वे भी सामान की बिक्री में लगे हुए हैं। ऐसे भी कुछ बाज़ार हैं जहाँ खरीदी जाने और बिकने वाली कई चीज़ें हम सीधे प्रयोग नहीं करते हैं। उदाहरण के लिए एक कार का कारखाना अलग-अलग अन्य कारखानों से इंजन, गियर्स, पेट्रोल, टंकियाँ, एक्सेल, पहिए आदि खरीदता है। परंतु हम कार के शोरूम में अंतिम उत्पाद कार को ही खरीदते हैं। बाज़ार और समानता। विभिन्न प्रकार के लोग व्यापार में लगे हैं। कुछ कम पूंजी लगाने वाले छोटे व्यापारी हैं, जबकि कुछ व्यापारी दुकान के लिए बड़ी पूंजी खर्च करने में सक्षम हैं। उनकी आमदनी भी अलग-अलग होती है। जहाँ साप्ताहिक बाज़ार का व्यापारी कम पैसा कमाता है, वहीं एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स एक नियमित दुकानदार अधिक लाभ कमा सकता है। इसी तरह खरीदारों की भी अलग-अलग स्थितियाँ हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जो सबसे सस्ता मिलने वाला सामान भी खरीद पाने की स्थिति में नहीं है, जबकि दूसरी ओर लोग मॉलों से महँगी खरीदारी करने में व्यस्त रहते हैं। इस तरह किसी खरीदार या दुकानदार का व्यवहार बहुत हद तक आर्थिक स्थिति पर निर्भर करता है। इसके साथ ही एक जगह उत्पादित होने वाला सामान बाजारों की श्रृंखला के माध्यम से लोगों के लिए हर जगह उपलब्ध हो जाता है। इस प्रकार जब बिक्री होती है तो यह उत्पादन को प्रोत्साहित करते हैं और लोगों के लिए व्यापार और कमाई के नए अवसर बनाए जाते हैं।